Hello students, myself Manoj Sharma, team botany CLC Sikar. आज आपने दंगल नंबर फाइव दिया, बहुत अच्छा एनसीईआरटी बेस्ड पेपर, सारे कॉन्सेप्ट क्लियर करने वाला पेपर, NEET ओरिएंटेड पेपर, एकदम एनसीईआरटी से लाइन टू लाइन अपन ने कवर करने की कोशिश की है। I hope आपका पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा। फिर भी कोई दिक्कत रह गई है, फिर भी कोई प्रॉब्लम रह गई है बेटा, तो इस सॉल्यूशन के माध्यम से अपन इसको क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। देखिए बेटा, अपन बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे। पहले सबसे पहला है एक सौ इक्यावन, निम्नलिखित कथनों में से कौन से आर्की जीवाणु से संबंधित नहीं है, यानी कि which of the following statements are not relevant to archaebacteria. आपको ऐसे स्टेटमेंट देखने हैं जो आर्की बैक्टीरिया से रिलेटेड नहीं है। पहला है they live in some of the most harsh habitats. ये आपके क्या है, ये अत्यधिक विषम आवासों में रहते हैं, बिल्कुल सही है भाई। आपके हाईली एसिडिक कंडीशंस में मिल जाएंगे, हाई टेम्परेचर पे आपको मिल जाएंगे, रूमिनेंट्स की गट्स में आपको मिल जाएंगे, तो बिल्कुल सही है। They are present in the gut of several ruminant animals, बिल्कुल सही है। ये आपके क्या है, कैटल्स जो है उनके गट में रह के आपके क्या है, मिथेन गैस आपके क्या करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं, तो इनको अपन क्या बोलते हैं, कई इसकी एक कैटेगरी है, जैसे आपके क्या हो गई, methanogen. They are characterized by the presence of a rigid cellulosic cell wall. नहीं बेटा, यहां सेलुलोजिक सेल वॉल आपके नहीं होती, तो सी आपके क्या हो गया बेटा, रॉन्ग। नेक्स्ट देखें, they are also referred to as a blue green algae. ना, ब्लू ग्रीन एल्गी जो होती है वो आपके क्या है, you bacteria है। क्या है बेटा, you bacteria. तो ये भी आपके क्या हो गया, रॉन्ग। तो यहां ए और बी आपके ठीक है, सी और डी आपके क्या है, रॉन्ग है। तो आपसे पूछा क्या है, not related, wrong पूछा है, तो बेटा आपके कौन सा हो जाएगा, थर्ड। ठीक है, तो आंसर यहां आपके जाएगा कौन सा बेटा, थर्ड। एकदम एनसीईआरटी बेस्ड सिंपल क्वेश्चन बेटा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट जो है वो अपन बात करें तो आपके क्या हो जाएगा, match the given below organelles with their functions. In organelle को इनकी फंक्शन के साथ बेटा आपको क्या करना है, मैच करना है। पहला है क्रेब्स साइकिल। क्रेब्स साइकिल कहां होता है, आप जानते हो माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में, तो यहां आपके कौन सा आ जाएगा, फोर। फिर है फोटो रेस्पिरेशन। फोटो रेस्पिरेशन एक वेस्टफुल प्रोसेस है जो सी थ्री प्लांट्स में होती है और इसमें पार्टिसिपेट करता है पेरोक्सिसोम, माइटोकॉन्ड्रिया और आपके कौन, क्लोरोप्लास्ट। तो ये आपके किसमें मिलेगा, मेनली पेरोक्सिसोम में, तो यहां आपके कौन सा हो जाएगा बेटा, तीन। फिर है आपके ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन। देखो आप क्या कहते हो, माइटोकॉन्ड्रिया में किसकी प्रेजेंस में, O2 की प्रेजेंस में जो आपके एटीपी का प्रोडक्शन होता है उसको अपन क्या कहते हैं, ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन। और यहां आपके इस काम को कौन करता है, ऑक्सीसोम। कौन करते हैं बेटा, ऑक्सीसोम। और इस ऑक्सीसोम को अपन क्या कहते हैं? F zero F one particle. क्या कहते हो? F zero F one particle. तो ये आपके कैसे होते हैं? स्टार्क्ड पार्टिकल होते हैं जो आपके माइटोकॉन्ड्रिया में क्या रहते हैं? प्रेजेंट रहते हैं। तो स्टार्क्ड पार्टिकल ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया, तो यहां आपके कौन सा आ जाएगा बेटा? फर्स्ट। ग्लाइकोलाइसिस आपके कहां होता है? साइटोप्लाज्म में, तो यहां आपके कौन सा हो जाएगा बेटा? सेकंड। तो चार तीन एक दो किसमें दे रखा है? देखो चार तीन एक दो कौन से ऑप्शन में दे रखा है बेटा आपको? थर्ड ऑप्शन में। तो यहां आंसर वापस आपके कौन सा जाएगा बेटा? थर्ड। चार तीन एक दो, चार तीन एक और दो, कौन सा चला जाएगा बेटा? थर्ड। ठीक है, एकदम आपके एनसीईआरटी से बेटा concept to concept, line to line बात की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। देखो नेक्स्ट है आपके सेलेक्ट the mismatch pair. अब आपको मिसमैच पेयर को क्या करना है? सेलेक्ट करना है। असुमेलित युग्म को चुनिए, यानी कि कौन सा युग्म जो है वो असुमेलित है, गलत है, उस युग्म को अपन को चुनना है। Gibberellic acid increase yield of sugar cane. भाई जिब्रेलिक एसिड जो होता है वो आपकी गन्ने की पैदावार बिल्कुल बढ़ाता है, ऐसा बिल्कुल सही कहा गया है। साइटोकाइनिन प्रमोट्स एपिकल डोमिनेंस, नहीं, शीर्षस्थ प्रभाविता या एपिकल डोमिनेंस को कौन करता है? यहां आपके कौन होना चाहिए था? ऑक्सिन। कौन होना चाहिए था? ऑक्सिन। तो इसीलिए ये आपके क्या हो गया है? Wrong. Ethylene sprouting of potato tuber बिल्कुल सही है, आलू के कंद में अंकुरण एनसीईआरटी में दे रखा है आपके। Abscisic acid inhibit seed germination, seed germination को क्या करेगा? इनहिबिट करेगा। ये सारी चीजों को ज्यादातर आपके प्लांट पे इसके क्या होते हैं? नेगेटिव फीडबैक्स होते हैं, इसीलिए इसको अपन क्या कहते हैं? स्ट्रेस हार्मोन। ठीक है, तो ये भी बेटा आपके क्या है? बिल्कुल सही है। तो फर्स्ट सही है, थर्ड सही है, फोर्थ सही है, तो रॉन्ग जो है वो आपके कौन सा है? टू। क्यों है रॉन्ग? एपिकल डोमिनेंस को प्रमोट आपके कौन करता है? ऑक्सिन, ना कि बेटा कौन? साइटोकाइनिन। तो यहां आंसर अपन दे देंगे क्या? दो। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर आपके आ जाएगा क्या? Commonly in a mature fertilized ovule N, two N and three N condition is is respectively found in. एक फर्टिलाइज्ड आपके क्या है? ओव्यूल है, उसमें हैप्लॉइड स्ट्रक्चर कौन सी है, डिप्लॉइड स्ट्रक्चर कौन सी है और ट्रिप्लॉइड स्ट्रक्चर कौन सी है, वो अपन को छांटना है। देखो अपन शुरू से बात करते हैं, एंटीपोडल एन है, सिनर्जिड्स आपके क्या है? एन है, तो आपके क्या है? ये तो रॉन्ग हो गया। एन, टू एन और थ्री एन की बात करनी है। एंटीपोडल एन है, न्यूसिलस आपके क्या है? टू एन है, और एंडोस्पर्म जो है वो आपके क्या है? Three N. तो यही आंसर आ गया। सेकंड में एंटीपोडल एन हो गई, न्यूसिलस जो है टू एन है, एंडोस्पर्म जो है वो आपके क्या है? Three N. थर्ड में आप कहोगे एग एन है तो एंटीपोडल भी आपके क्या है? एन है, तो ये भी नहीं हो सकता।
यहाँ एंडोस्पर्म डायरेक्ट आपको क्या दे रखा है, थ्री एन, लेकिन आपसे सीक्वेंस में पूछा गया रेस्पेक्टिवली, तो यहाँ थ्री एन, ये आपके क्या है टू एन है, ये आपके क्या है एन है, लेकिन ये आपके क्या कर दिया गया, उल्टा कर दिया गया है। तो एन, टू एन और थ्री एन, एन जो है एंटीपोडल है, टू एन न्यूसिलस है, एंडोस्पर्म आपके क्या है थ्री एन। तो आंसर जो है वो आपके कौन सा जाएगा, सेकंड। प्रति प्रतिमुखी कोशिका आपके क्या हो जाएगी बेटा, एन, बीजांड का टू एन है, भ्रूणपोष जो है वो आपके क्या है थ्री एन है। तो आंसर जो है वो बेटा आपके क्या चला जाएगा, सेकंड। ठीक है, चलो नेक्स्ट अपन बात करते हैं। नेक्स्ट है आपके which of the following option is not related to the floral formula of mustard family. यानी कि इसमें से मस्टर्ड की फ्लोरल फैमिली में आपके फ्लोरल जो भी आपकी फैमिली है उसमें कौन सा फ्लोरल फॉर्मूले में पुष्पीय सूत्र जो है उसमें अपन इंक्लूड नहीं कर सकते। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सरसों कुल के पुष्पीय सूत्र से संबंधित नहीं है? तो यहां देखो भाई आपके फाइव उपांग दे रखे हैं, पांच उपांग दे रखे हैं, यानी कि ये पंचतई होता है, बिल्कुल नहीं होता पंचतई। यहां आपके कैसा होता है चतुर्थई, यानी कि अब ट्राई आपके क्या है टेट्रामेरस, यहां आपके क्या होती है कंडीशन होती है, तो ये रॉन्ग है। बाकी ये सही है, ये रिलेटेड है और ये भी आपके क्या है रिलेटेड है। Which of the following option is not related to the floral formula of mustard? तो मस्टर्ड ये आपके क्या है पेंटामेरस कंडीशन जो है वो मस्टर्ड से रिलेटेड नहीं है, बाकी ये तीनों कंडीशन मस्टर्ड से क्या है रिलेटेड है। तो राइट आंसर जो है वो आपकी कौन सा हो जाएगा फर्स्ट, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन जो है वो मस्टर्ड फैमिली के फ्लोरल फॉर्मूला से बेटा रिलेटेड नहीं है। ठीक है, चलो नेक्स्ट बात करते हैं अपन। फिर है नेक्स्ट है आपके stability of ecosystem depends on. ये कह रहा है इकोसिस्टम की स्टेबिलिटी जो है, परितंत्र का स्थायित्व जो है वो आपके किस पर निर्भर करेगा। तो परितंत्र के स्थायित्व या स्टेबिलिटी ऑफ इकोसिस्टम की बात करें अपन, नंबर ऑफ कंज्यूमर कोई रिलेशन नहीं है, ये आपके डिपेंड करेगा inter relation between the producer and a consumer. उत्पादक व उपभोक्ता के मध्य अंतर क्रियाओं पे ये आपके क्या करेगा निर्भर करेगा। तो राइट आंसर जो है वो बेटा आपके कौन सा चला जाएगा सेकंड। उपभोक्ता के प्रकार कोई रिलेशन नहीं है, उपभोक्ता की संख्या कोई रिलेशन नहीं है, तो यहां आपके थर्ड भी रॉन्ग हो गया, फोर्थ भी रॉन्ग हो गया, तो सही आपके कौन सा है बेटा सेकंड। तो यहां आंसर आपके जाएगा कौन सा सेकंड। पूरा फुल्ली एनसीईआरटी बेस्ड बेटा, जो भी NEET ओरिएंटेड, जैसा कि NEET में आजकल पेपर आ रहा है उस लेवल पे अपन ने काम किया है, है ना। मेरे को I hope आपने बहुत अच्छा स्कोर इसमें किया होगा। देखो आपके कह रहे हैं क्लाइमैक्स कम्युनिटी, नेक्स्ट क्वेश्चन में 157 में अपन बात करें, climax stage is achieved quickly in secondary succession as compare to primary succession as secondary succession. यानी कि प्राथमिक अनुक्रमण की अपेक्षा चरम समुदाय द्वितीयक अनुक्रमण में तीव्रता से पहुंचते हैं, क्योंकि द्वितीयक अनुक्रमण, भाई सीधी सी बात है, प्राथमिक अनुक्रमण जो है, प्राइमरी सक्सेशन जो है, यहाँ आपके क्या है, सॉइल फॉर्मेशन में टाइम लगता है, या अपन कहें पहले से यहाँ ऑर्गेनिक मटेरियल आपके क्या रहते हैं, एब्सेंट रहते हैं, जबकि आपके सेकेंडरी ससेशन वहाँ होता है जहाँ पहले वेजिटेशन प्रेजेंट थी, लेकिन ये किसी कारणवश आपके क्या हो गई, डिस्ट्रॉय हो गई है, नष्ट हो गई है, तो वहाँ ऑर्गेनिक मटेरियल तो बेटा प्रेजेंट है। तो यहाँ आप क्या कहोगे, occurs on area where previously build organic material is आपके क्या है, प्रेजेंट है, इसीलिए ये आपके क्या हो जाएगा, फास्ट हो जाएगा। ये ऐसे क्षेत्र में पाया जाता है जहाँ पूर्व उपस्थित कार्बनिक पदार्थ आपके क्या हैं, पूर्व में उपस्थित हैं, जबकि आपके प्राथमिक अनुक्रमण या प्राइमरी ससेशन में, सॉइल फॉर्मेशन में, फर्टाइल सॉइल फॉर्मेशन में बेटा क्या लगता है, टाइम लगता है, इसलिए वो आपके क्या होता है, धीमा। इसके अलावा it occurs on bare area हो ही नहीं सकता, नग्न या बंजर क्षेत्रों में नहीं होता है। अकर्स बिफोर नहीं, प्राइमरी ससेशन से पहले सवाल ही नहीं उठा। ऑटोट्रॉप्स आर पायोनियर, यानी कि स्वपोषी जो हैं वो आपके क्या होते हैं, पुरोगामी होते हैं, तो वो पायोनियर कम्युनिटी तो हर जगह आपके क्या आएँगे, स्वपोषी आएँगे, उसका भी आंसर से आपके कोई रिलेशन नहीं है। तो यहाँ आंसर जो जाएगा वो बेटा आपके कौन सा जाएगा, थर्ड, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो आपका हो गया क्या, in grasses certain adaxial epidermal cell along the veins modify themselves into large empty colourless cells called. घासों में कुछ अभ्यक्ष अधिचर्मी कोशिकाएँ सिराओं के साथ लंबी रिक्त रंगीन कोशिकाओं में क्या हो जाती हैं, रूपांतरित हो जाती हैं। इन्हें अपन बेटा क्या बोलते हैं, बुलीफॉर्म कोशिकाएँ। क्या बोलते हैं, बुलीफॉर्म सेल। क्या बोलोगे, बुलीफॉर्म सेल, ठीक है। ये जो लीफ है उसकी आपके एडेक्सियल सरफेस पे होती हैं, लीफ की एडेक्सियल सरफेस पे आपके क्या रहेंगी, उपस्थित रहेंगी। जब वाटर आपके क्या है, पर्याप्त अमाउंट में होता है, सफिशिएंट अमाउंट में होता है, तो ये आपके क्या है, जल को ग्रहण करके क्या हो जाती हैं, फूल जाती हैं, जिसके कारण लीफ का सरफेस एरिया क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है, और रेट ऑफ ट्रांसपिरेशन आपके क्या हो जाएगा, इंक्रीज। अगर आपके वाटर कम है तो आपके क्या है, टीपी जो है वो आपके क्या हो जाएगा, कम, तो ये सेल्स जो हैं वो आपके क्या हो जाती हैं, श्रिंक हो जाती हैं, और श्रिंक हो के लीफ का सरफेस एरिया बेटा जो है वो आपके क्या हो जाता है, कम हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है, तो रेट ऑफ ट्रांसपिरेशन आपके क्या हो जाती है, कम। तो ये मोनोकॉट जो है उसमें आपके ट्रांसपिरेशन की रेट से रिलेटेड है, यानी कि ट्रांसपिरेशन की रेट वाष्पोत्सर्जन की दर को आपके क्या करती है, नियंत्रित करती हैं। तो इन सेल्स को अपन यहाँ क्या कहते हैं, बुलीफॉर्म सेल्स। तो यहाँ जो आंसर जाएगा वो आपके क्या जाएगा बेटा, एक। तो यहाँ आंसर हो जाएगा आपके कौन, एक, ठीक है। नेक्स्ट अपन बात करें 159, ये आपके क्वेश्चन सीधा एनसीईआरटी से उठाया गया है 16 चैप्टर से। According to Central Pollution Control Board CPCB, which particulate, particulate size in diameter in micrometers of the air pollutants is responsible for greatest harm to human health? Human health के लिए पार्टिकल सबसे ज्यादा आपके हार्मफुल कौन होते हैं, जो 2.5 माइक्रोमीटर या इससे कम होते हैं, या 2.5 माइक्रोमीटर या इससे आपके क्या हैं, लेस हैं। तो केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रक बोर्ड आपके क्या कहता है, वो पार्टिकल जिनका साइज छोटा है किससे, 2.5 माइक्रोमीटर से या 2.5 माइक्रोमीटर हैं, वो मानव स्वास्थ्य को अधिक आपके क्या पहुंचाते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं। क्यों? क्योंकि इनको अलग करना जो है, इनको सेपरेट करना आपके क्या रहता है बेटा, मुश्किल रहता है। तो यहाँ आंसर जो जाएगा वो बेटा कौन सा जाएगा, वन। नेक्स्ट अपन करें आपके समष्टि अंतःक्रिया का निम्न कौन सा उदाहरण सहभोजिता नहीं दर्शाता। Choose the example, choose the example of population interaction which does not show commensalism. Commensalism पहली बात तो बेटा कैसा रिलेशनशिप है, पॉजिटिव जीरो। एक को आपके फायदा होता है, एक को बेनिफिट होता है और दूसरे को आपके ना फायदा होता है ना नुकसान होता है। तो सहभोजिता प्लस जीरो टाइप का इंटरेक्शन है, एक को फायदा हो रहा है, एक को आपके ना फायदा ना नुकसान। Epiphytes growing on the mango tree, तो एपीफाइट तो इससे फायदा लेते हैं और मैंगो ट्री पे इसका कोई भी इफेक्ट नहीं होता, तो ये तो आपके क्या हो जाएंगे, एपीफाइट तो पॉजिटिव और मैंगो ट्री आपके क्या है, जीरो। ठीक है। Barnacles growing on the back of the whale, बिल्कुल सही है, यहां ये भी आपके क्या है, कॉमेंसलिज्म में बार्नेकल को आपके क्या होता है, फायदा होता है, व्हेल को ना फायदा होता है ना आपके क्या होता है, नुकसान। बैलेनस लिविंग विद चैथमेलस, ये आपके किसका उदाहरण है बेटा, कंपटीशन। ये इसका आप, आपके काय का उदाहरण है, कंपटीशन का, स्पर्धा का ये आपके क्या है, एग्जाम्पल है, तो ये आपके नहीं होगा। Clown fish lives among the sea anemone, sea anemone में क्लाउन फिश रहती है, ये भी आपके किसका, कॉमेंसलिज्म का आपके क्या है, एग्जाम्पल है। तो फर्स्ट सही है, सेकंड सही है, फोर्थ सही है, थर्ड जो है वो आपके क्या है, कंपटीशन है, तो यहां आपके आ जाएगा आंसर कौन सा बेटा, थर्ड। आंसर कौन सा हो जाएगा यहां, थर्ड। ठीक है, नेक्स्ट अपन बात करते हैं, which of the following is a component of vitamin thiamine, biotin, acetyl coenzyme A, cysteine, methionine and ferredoxin. निम्नलिखित में से कौन सा vitamin thiamine, biotin, acetyl coenzyme A, cysteine, methionine तथा फेरेडॉक्सिन का आपके क्या है, घटक है। ठीक है, साफ एनसीईआरटी की एज it line उठाइए बेटा, इनका आपके घटक जो होता है वो आपके कौन है, सल्फर। तो आंसर जो होगा वो बेटा आपके कौन सा आ जाएगा, टू। आंसर आपके क्या होगा, दो। ठीक है, नेक्स्ट अपन बढ़े, कार्य के अनुसार स्तंभों का मिलान कीजिए, match the column with according to the work. Flagella जो है वो बेटा आपके क्या देती है, मोटिलिटी देती है, सीधी सी बात है। फ्लैजिला जो है उससे आपके क्या मिल जाएगी, मोटिलिटी। फ्लैजिला आपकी मोटिलिटी क्या करवाती है, प्रोवाइड। पिली जो है वो आपके कॉन्जुगेशन में क्या है, हेल्पफुल। ठीक है, फिम्ब्री जो है वो अटैचमेंट में सहायता करेगी, वन आ जाएगा। मीजोसोम आपके क्या करते हैं, डीएनए रेप्लिकेशन, तो क्या आ जाएगा, चार, तीन दो एक चार, तीन दो एक और चार, तो कौन सा आंसर हो जाएगा बेटा, फर्स्ट।
नेक्स्ट अपन चलें, लेबल स्ट्रक्चर इंडिकेटेड 1 2 3 और फोर्थ। 1 2 3 और फोर्थ में चिन्हित संरचनाओं के आपको नाम लिखना है। ये एक सेल कोई डिवीजन हो रहा है, उसकी आपको क्या है, कोई स्टेज दी हुई है अपन को, कोई भी मान लो, वैसे तो ये आपके क्या है, मेटाफेज है। इनको अपन देखते हैं, देखो ये जो है वो आपके क्या है बेटा, ये जो सेकंड पे आपको दी हुई है वो आपके क्या है, सेंट्रियोल। सेकंड पे आपके क्या है, सेंट्रियोल, ठीक है। ये पूरे आपके किसको दिया हुआ है, क्रोमोसोम को। फोर्थ जो है वो आपके इंडिकेट कर रहा है किसको, क्रोमोसोम को। फर्स्ट जो है वो आपके क्या है बेटा, क्रोमेटिड। फर्स्ट जो है वो आपके क्या है, क्रोमेटिड। और थर्ड जो है वो बेटा आपके क्या हो जाएगा, सेंट्रोमियर। क्या हो जाएगा, सेंट्रोमियर। मिला लो, ऐसा किसमें दे रखा है, फर्स्ट है क्रोमेटिड, सेकंड जो है वो सेंट्रियोल, थर्ड जो है वो आपके क्या है, सेंट्रोमियर, थर्ड जो है वो आपके सेंट्रोमियर है, फोर्थ जो है वो आपके क्या है, क्रोमोसोम। तो आपके कौन सा मैच हो गया बेटा, पहला ही मैच हो गया, ठीक है। आंसर यहां आपके हो जाएगा कौन सा, फर्स्ट। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is mismatch. कौन सा इनमें से आपके क्या है, मिसमैच है। तो देखते हैं अपन, मिसमैच में आप कह दोगे हाईएस्ट टैक्सोनॉमिक कैटेगरी जो है वो आपके कौन होती है, सबसे बड़ी सबसे हाईएस्ट टैक्सोनॉमिक कैटेगरी जो है वो आपके कौन है बेटा, हाईएस्ट टैक्सोनॉमिक कैटेगरी है आपके किंगडम। कौन है, किंगडम। तो पहला ही आपके क्या हो गया, wrong. It includes one और मोर रिलेटेड ऑर्डर्स, किसमें, क्लास में आ जाएंगे, बिल्कुल सही है। रिलेटेड फैमिलीज आपके ऑर्डर में आ जाएंगी, बिल्कुल सही है। Similar morphological characters and interbreed, ये आपके किसमें आ जाएगा, स्पीसीज में। तो आपके रॉन्ग कौन सा हो गया बेटा, फर्स्ट। फर्स्ट जो है वो आपके क्या है, रॉन्ग है। तो यहां आंसर आपके जाएगा कौन सा, फर्स्ट, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which of the following is true for Dictyota. देखो पहले आपको पता होना चाहिए बेटा, डिक्टियोटा जो है वो आपके क्या है, ब्राउन एल्गी। डिक्टियोटा आपके क्या हो जाएगी, ब्राउन एल्गी, ब्राउन एल्गी है। Major photosynthetic pigment are chlorophyll A और क्लोरोफिल सी होता है, तो आपके क्या है, रॉन्ग है। Reserve food is floridean starch, ये आपके रेड एल्गी में होता है, ये भी रॉन्ग है। Common name is red algae, ये भी रॉन्ग है। Gametes are pyriform and bear two laterally attached आपके क्या है, फ्लैजिला, बिल्कुल सही है। यहां युग्मक नाशपाती की आकृति के होते हैं जिन पर दो पार्ट्स में जुड़े हुए फ्लैजिला पाए जाते हैं। आंसर आपके जाएगा बेटा कौन सा, फोर्थ। तो आंसर यहां आपके कौन सा हो जाएगा, फोर्थ। नेक्स्ट अपन बढ़ते हैं, If some solute is dissolve in pure water, किसी भी आपके किसको विलेय को आप किसमें शुद्ध जल में घोल रहे हो, the solution has fewer water so all solutions have. भाई आप क्या कहोगे, देखो वाटर जितना ज्यादा होगा, ठीक है, जल जितना ज्यादा होगा, वाटर जितना ज्यादा होगा, उतनी ही आपके क्या हो जाएगी, देखो वाटर जितना ज्यादा होगा उतनी ही मुक्त ऊर्जा यानी कि फ्री एनर्जी आपके क्या होगी, ज्यादा होगी। फ्री एनर्जी जो है वो आपके क्या होगी, ज्यादा होगी। अब आपके क्या कह रहे हो, प्योर वाटर है तो फ्री एनर्जी आपके क्या है, मैक्सिमम है, और ये फ्री एनर्जी आपके क्या होती है, वाटर पोटेंशियल। इसको ही अपन क्या कहते हैं, वाटर पोटेंशियल। इसको ही बेटा आप क्या कह दोगे, वाटर पोटेंशियल, ठीक है। तो आप क्या कह रहे हो, वाटर पोटेंशियल जो है, कोई भी वाटर है इसकी फ्री एनर्जी बढ़ेगी तो वाटर पोटेंशियल जो है वो आपके क्या हो जाएगा, इंक्रीज। तो प्योर वाटर जो है उसकी फ्री एनर्जी मैक्सिमम है, तो वाटर पोटेंशियल भी बेटा आपके क्या है, मैक्सिमम। तो कोई भी सॉल्यूशन ले लो आप, उसमें सॉल्यूट डालोगे तो वाटर का अमाउंट कम हो रहा है, फ्री एनर्जी कम हो रही है, तो वाटर पोटेंशियल आपके क्या हो रहा है, कम हो रहा है। तो सारे के सारे सॉल्यूशंस, प्रत्येक सॉल्यूशन जो है वो प्योर वाटर से आपके क्या है, कम आपके क्या रखता है, वाटर पोटेंशियल या फ्री एनर्जी। तो a lower water potential than pure water, सही है। सारे सॉल्यूशंस जो हैं वो लोअर वाटर पोटेंशियल रखेंगे किससे, प्योर वाटर से। तो यहां आंसर जो है वो आपके क्या चला जाएगा, फर्स्ट। ओके बेटा, चलो नेक्स्ट बढ़ते हैं। कॉरेलॉइड रूट ऑफ साइकस। तो साइकस की कॉरेलॉइड रूट जो है भाई आपके क्या है, कॉरेलॉइड रूट जो है किसकी, साइकस की। कॉरेलॉइड रूट जो है साइकस की, इसमें आपके क्या पाया जाता है, एनाबीना साइकैडी। कौन पाया जाता है, एनाबीना साइकैडी। ये आपके क्या करता है बेटा, N2 fixation. क्या करेगा ये, N2 fixation. तो क्या पाया जा रहा है, एनाबीना साइकैडी। तो आपके कौन आ जाएगा आंसर, आपके आ जाएगा कौन सा, फर्स्ट। ओके बेटा, देखो सारे क्वेश्चन एनसीईआरटी बेस्ड है, NEET ओरिएंटेड है। जिस लेवल का NEET का पेपर आता है उसी लेवल का अपन ने पेपर रखा है, ठीक है। देखो, what process is adopted to obtain alcohol content greater than 13%। 13% से ज्यादा आपको अल्कोहल कंटेंट चाहिए, तो ये आपको ढंग से पता है, फर्मेंटेशन में अपन जानते हैं कि अगर 30% से ज्यादा आपकी कंसंट्रेशन अल्कोहल की हो जाती है, C2H5 की हो जाती है, तो ईस्ट जो है उसकी आपके क्या होने लगती है, डेथ होने लगती है। ईस्ट के लिए आपके क्या हो जाएगा, टॉक्सिक। तो इसके से ज्यादा अगर आपको कंसंट्रेशन आपके चाहिए तो आप क्या लेते हो, डिस्टिलेशन, ठीक है। इसीलिए जहां अल्कोहल का कंटेंट कम होता है, वाइन और बियर, वो विदाउट डिस्टिलेशन फॉर्म हो जाते हैं, जबकि ब्रांडी, विस्की और रम जहां अल्कोहल का कंसंट्रेशन आपके क्या है, हाई है, उसके लिए अपन डिस्टिलेशन प्रोसेस क्या लेते हैं बेटा, काम में लेते हैं। तो यहां आंसर आपके जाएगा कौन सा, second.
नेक्स्ट अपन बात करें passive water absorption by root system is due to. देखो पैसिव वाटर एब्जॉर्प्शन जो होता है, ठीक है, उसमें मेन रोल आपके किसका है, ट्रांसपीरेशन का। और ट्रांसपीरेशन के आपके से आपके क्या लगता है, ट्रांसपीरेशन पुल। कौन लगेगा, ट्रांसपीरेशन पुल, ठीक है, जिसमें कोहेशन, एडेशन और टेंशन क्या आते हैं, काम में आते हैं। तो ये साफ दिया हुआ है, tension in sap due to transpiration. Transpiration से जो टेंशन आएगा वो आपके वाटर को कहां खींचेगा, ऊपर खींचेगा, और यहां एटीपी का कोई भी कंजप्शन नहीं होगा, तो इसको आप कहोगे क्या, पैसिव वाटर एब्जॉर्प्शन। ठीक है बेटू, बढ़ते हैं आगे। Which of the following is haploid in gymnosperm? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, शानदार क्वेश्चन है, NEET ओरिएंटेड क्वेश्चन है। यानी कि आपसे पूछ रहा है कि जिम्नोस्पर्म में हैप्लॉइड स्ट्रक्चर आपके कौन-कौन सी होंगी। देखो करते हैं अपन बात, अगुणित संरचनाएं देखनी है, पॉलन ग्रेन अगुणित है, हैप्लॉइड है, मेगास्पोर हैप्लॉइड है, लेकिन यहां कहानी आपकी खत्म कर दी रूट ने, कैसी है, टू एन। दूसरे पे आप आ जाओ, पॉलन ग्रेन एन है, मेगास्पोर एन है, लेकिन न्यूसिलस ये आपके कैसा हो जाएगा, टू एन, ये भी रॉन्ग हो गया। मेगास्पोर मदर सेल आपके पहले से ही आपके क्या है, टू एन, ये भी कहानी खत्म। अब देखो यहां जिम्नोस्पर्म में पूछा है, जिम्नोस्पर्म जो है इसमें एंडोस्पर्म जो है वो आपके कैसा होता है, एन। एंडोस्पर्म जो है वो आपके कैसा होता है, एन। और ये फर्टिलाइजेशन से पहले बनता है, प्री फर्टिलाइजेशन आपके क्या है, स्ट्रक्चर है। प्री फर्टिलाइजेशन आपके क्या है, स्ट्रक्चर है। और ये फॉर्म होता है बेटा किससे, मेगास्पोर से। किससे फॉर्म होता है, मेगास्पोर से। तो यहां एंडोस्पर्म जो है वो आपके कैसा होगा, एन। पॉलन ग्रेन भी क्या है, एन। मेगास्पोर भी आपके क्या है, एन। भ्रूणपोष भी एन है, परागकण भी एन है, गुरु बीजाणु भी एन है। तो यहां आंसर आपके चला जाएगा फोर्थ। तो आंसर यहां आपके होगा क्या, फोर्थ। ठीक है बेटा, यहां आंसर आपके क्या हो जाएगा, फोर्थ। ठीक है, नेक्स्ट अगर अपन बात करें when the pollen grains, देखो आपके क्या है, दो तीन फिनोमेना होते हैं। अगर आपके क्या है मेल और फीमेल, मेल एंड फीमेल, इसके लेवल में अंतर हो तो ये तो आपके होता है हेटेरोस्टाइली, हेटेरोस्टाइली। अगर आपके खुद का मेल खुद की फीमेल, यानी कि खुद का जो पॉलन ग्रेन है वो आपके सेल्फ उसी आपके क्या है प्लांट की स्टिग्मा पर जर्मिनेट ना हो पाए, तो इसको अपन कहते हैं क्या, सेल्फ स्टेरिलिटी। क्या बोलते हैं, सेल्फ स्टेरिलिटी, स्वबंधता। तो इन सारे वर्डों के मीन देख लो आप क्या कह रहे हैं, when the pollen grains are not transferred from anthers to the stigma in a flower due to the a barrier or fence is referred to when some natural barrier exist between the androecium and गाइनोसियम। यहीं से ये सीधी लाइन आ जाती है। कोई नेचुरल बैरियर जो है वो एंड्रोसियम और गाइनोसियम के बीच में प्रेजेंट हो तो इसको अपन कहते हैं बेटा क्या? हर्कोगेमी। क्या बोलते हैं? हर्कोगेमी। तो सर बाकी क्या है? डाइकोगेमी। फीमेल और मेल आपके डिफरेंट टाइम पे आपके क्या हो, मैच्योर हो, तो इसको डाइकोगेमी बोलते हैं। क्लिस्टोगेमी, क्लिस्टोगेमी है फ्लावर कभी भी आपके क्या ना हो, ओपन ना हो, मैच्योरेशन पर फ्लावर की ओपनिंग ना हो तो ये आपके क्या है, क्लिस्टोगेमी। हिटेरोस्टाइली मैंने बताई थी, मेल और फीमेल के लेवल में आपके क्या हो, अंतर हो तो वो हिटेरोस्टाइली होती है। ये बेटा इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद होने चाहिए। मेल और फीमेल का मैच्योरेशन डिफरेंट टाइम पे हो तो डाइकोगेमी, फ्लावर कभी भी आपके ऊपर ना हो तो क्लिस्टोगेमी, मेल और फीमेल के लेवल में अंतर हो तो हेटेरोस्टाइली, और मेल और फीमेल के बीच में कोई नेचुरल बैरियर प्रेजेंट हो जिसके कारण सेल्फ पॉलिनेशन ना हो पाए तो ये आपके क्या है, हर्कोगेमी। तो ये नेचुरल बैरियर अपन से पूछना चाह रहा है तो ये आपकी हो जाएगी हर्कोगेमी। आंसर आपके जाएगा कौन सा, सेकंड। नेक्स्ट जो है वो आप कहेंगे क्या, which is not a function of fungi, यानी कि कौन सा फंजाई का आपके फंक्शन नहीं है। They help to prepare food from bamboo, बिल्कुल हेल्प करते हैं बैम्बो से फूड बनाने में। Taste, flavour and aroma in cheese, cheese produce by fungal infection, पता ही आपको कौन, जो आपके कौन होता है, रॉक्यूफोर्ट चीज होता है, उसमें आपके स्पेसिफिक स्मेल जो होती है वो किससे होती है, पेनिसिलियम रॉक्यूफोर्टी से, ठीक है, तो ये भी आपके सही है। Fungi can prepare their food in the presence of sunlight, ना ये ऑटोट्रॉफिक नहीं होते, ये आपके कैसे होते हैं, हिटेरोट्रॉफिक होते हैं। और हिटेरोट्रॉफिक में कैसे हैं, या तो पैरासिटिक परजीवी हैं या सेप्रिक सेप्रोबिक यानी कि क्या है, मृतोपजीवी हैं। फंजाई आज preparation of bread and beer, बिल्कुल आपके ईस्ट है सैकेरोमाइसिस सेरेवेसी, जो इसके आपके फॉर्मेशन में क्या आती है, यूज आती है। तो रॉन्ग आपके हो गया बेटा कौन सा, थर्ड। नेक्स्ट अगर अपन चलें, which of the following statement is incorrect regarding the Calvin cycle of C three plants. C three plants का जो कैल्विन साइकिल है उसके आपके रिगार्डिंग में आपके क्या है, रॉन्ग कौन सा है। तो देखो आप, first stable product of Calvin cycle is three carbon containing, बिल्कुल सही है। यहां आपके क्या है, फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट जो होगा कैल्विन साइकिल का वो आपके क्या है, थ्री कार्बन कंटेनिंग है। सनफ्लावर सी थ्री प्लांट्स का आपके एग्जांपल है, बिल्कुल सही है। Calvin cycle occurs in bundle sheath in C three, both C three and C four plants. ना सी थ्री प्लांट्स में आपके कहां होता है, मीजोफिल सेल्स में। कहां होगा बेटा, मीजोफिल सेल में। तो ये आपके क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। Peptase enzyme is absent in C three plants, बिल्कुल सही है। सी थ्री में पेप्केज एंजाइम आपके क्या होता है, एब्सेंट। तो यहां रॉन्ग जो है वो बेटा आपके कौन सा है, तीसरा यानी कि थर्ड। तो यहां थर्ड जो है वो आपके क्या है, रॉन्ग।
नेक्स्ट अपन देखिए 74, heartwood differs from the sapwood in. भाई आपके क्या है, हार्टवुड जो है वो सैपवुड से आपके क्या है, डिफर है। वो किस चक्कर में डिफर है, यानी कि क्यों डिफर है? देखो सैपवुड जो होती है वो तो आपके इसका फंक्शनल क्या है, एलिमेंट है, ठीक है, फंक्शनल एलिमेंट है, इसमें it means आपके क्या हो जाएगा, कंडक्शन में आपके क्या रहेगा, हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। इसके अलावा आप क्या कहोगे, हार्टवुड जो है वो डेड एलिमेंट है और यहां इसका कंडक्शन ऑफ वाटर से कोई भी रिलेशन नहीं होता। तो आप क्या कहोगे, having dead and non conducting elements. किसके लिए पूछा है, हार्टवुड के लिए। The presence of rays and fibres, कोई लेना देना नहीं है, दोनों में डिफरेंस करवा रहा है। The absence of vessels and parenchyma, absence of vessel, vessel की एब्सेंस आपके नहीं होती। तो यहां being susceptible to pest and pathogens, pathogen के लिए आपके कौन होती है, सैपवुड। कौन होता है, सैपवुड। तो यहां सही आंसर जो होगा वो आपके कौन सा होगा, यहां इसका कोई लेना देना नहीं है, इसका कोई लेना देना नहीं है, इसका कोई लेना देना नहीं है। यहां having dead and non conducting elements, तो सही आंसर जो है वो आपके क्या है, मृत तथा असंवहनीय तत्वों को धारण करने में। आपको पता ही है हार्टवुड का कहीं भी कंडक्शन में बेटा कोई भी रोल नहीं होता। तो यहां आंसर जो आएगा वो आपके कौन सा आ जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट अपन बात करें तो bacteria are essential in nutrient cycle H. Bacteria जो है वो न्यूट्रिएंट साइकिल में आपके क्या है, आवश्यक हैं। क्यों आवश्यक हैं? क्योंकि फंजाई और बैक्टीरिया दोनों आपके क्या हैं, डीकंपोजर। बैक्टीरिया प्लस फंजाई दोनों आपके क्या हैं, डीकंपोजर। दोनों आपके क्या हैं बेटा, डीकंपोजर, ठीक है। फिर है आपके group of plants contain a actinomorphic flower. देखो एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर में आप खुद देख लो, पी बीन, पी बीन, केसिया और गुलमोहर, ये तो आपके क्या रखते हैं, जाइगोमॉर्फिक सिमेट्री। क्या रखते हैं, जाइगोमॉर्फिक सिमेट्री, एक व्यास सममिति। दूसरा कैना जो है वो आपके क्या है, एसिमेट्रिकल है, यानी कि क्या है, असममित। तो देख लो ये जो आएंगे वो हो ही नहीं सकता। पहले में ही आपके क्या है, कौन दे रखा है, देखो आपको गुलमोहर दे रखा है, तो ये आपके क्या है, रॉन्ग हो गया। केसिया दे रखा है, बीन दे रखा है, ये आपके क्या है, दोनों रॉन्ग है। आपके क्या है, एक्टिनोमॉर्फिक में आएंगे ही नहीं। कैना आ गया यहाँ तो रॉन्ग हो गया। मस्टर्ड, पिटूनिया और चिल्ली तीनों आपके किसके एग्जाम्पल हैं, एक्टिनोमॉर्फिक के। तो आंसर जो है यहाँ आपके क्या हो जाएगा, चार। ठीक है बेटा।
नेक्स्ट जो है वो है Gause's competitive exclusion principle states that. Gause का प्रतिस्पर्धी अपवर्जन का नियम आपके क्या कहता है कि क्लोजली रिलेटेड स्पीसीज जो हैं, जो कि एक दूसरे को क्या कर रही हैं, कंपीट कर रही हैं, वो एक इन्फिनिटी टाइम तक एक साथ नहीं रह सकती। जो वीक स्पीसीज जो होगी उसको क्या कर दिया जाता है बेटा, एक्सटिंक्ट कर दिया जाता है, उसको आपके क्या कर दिया जाता है, डेस्ट्रॉय कर दिया जाता है। तो ये देखो फोर्थ ऑप्शन आपको कह रहा है सम-, समान संसाधनों हेतु प्रतिस्पर्धा कर रही दो निकट संबंधित जातियां अनिश्चित रूप से सह अस्तित्व में नहीं रह सकती और प्रतियोगी रूप से कम प्रभावी एक जाति समय के साथ क्या हो जाएगी, निष्कासित। टू क्लोजली आपके क्या है, रिलेटेड स्पीसीज जो हैं, जो आपके क्या कर रही हैं, कंपीट कर रही हैं एक दूसरे को, तो two closely related species competing for the same resources can not coexist indefinitely and competitively inferior one will be eliminate eventually. तो ये आपके क्या है, सही हो जाएगा। बाकी आपके क्या है, सीधा का सीधा ये तो दे रखा है एनसीईआरटी में बेटा। गॉसेज का कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन का प्रिंसिपल यही है कि समान संसाधनों के लिए, समान आपके क्या है रिसोर्सेज के लिए प्रतिस्पर्धा यानी कि कंपटीशन शो करने वाली स्पीसीज इनडेफिनिट टाइम तक आपके साथ साथ या इन्फिनिटी टाइम तक एक साथ नहीं रह सकती। तो यहाँ आंसर जो जाएगा बेटा वो आपके कौन सा जाएगा, फोर्थ। आंसर कौन सा हो जाएगा बेटा आपके, फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं बेटा 178, Nile perch when introduce in Lake Victoria of South Africa resulted in. जब दक्षिण अफ्रीका की विक्टोरिया झील में नाइल पर्च को लाया गया तो परिणाम स्वरूप क्या हुआ था बेटा, जो भी अपनी क्या है देसी, जो भी अपनी क्या है इंडियन जो आपके क्या थी सिचलिड फिशेज थी, उनका आपके क्या हो गया था, एलिमिनेशन। तो सिचलिड मछलियों की देसी प्रजातियों का आपके क्या हो गया था, उन्मूलन हो गया था। ठीक है, तो यहाँ आंसर आपके जाएगा कौन सा, fourth, elimination of native species of cichlid fishes. Next है restriction enzyme Eco R first cuts the DNA between bases G and A only when the sequence in DNA is. भाई आप क्या कहते हो, आपको दे रखा है इको आर फर्स्ट, क्या दे रखा है, इको आर फर्स्ट, ये आपके क्या है, आर ई है, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है जो आपके किस पे, पैलिंड्रोमिक साइट पे आपके क्या करता है, काम करता है। किस पे काम करता है, पैलिंड्रोमिक साइट्स पे। और इसका पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस जो है वो बेटा आपके क्या क्या हो जाएगा, क्या क्या होगा, जी ए ए टी टी सी, क्या होगा, जी ए ए टी टी सी। यहाँ कट जो लगेगा वो किस किस के बीच में लगेगा, जी और ए के बीच में। यहाँ जी और ए के बीच में क्या लगाता है, कट। तो आंसर जो होगा वो आपके कौन सा हो जाएगा, सेकंड।
नेक्स्ट अपन देखें golden rice developed through the transgene approach in enrich with. भाई ट्रांसजेनिक आपके क्या है, अप्रोच के थ्रू अपन ने गोल्डन राइस फॉर्म करवाया था, और इस गोल्डन राइस जो है उसमें आपके क्या है कि विटामिन ए का जो कंटेंट था वो आपके क्या था, वेरी हाई था, तो ये आपके रिच हो जाएगा। हाई विटामिन ए का आप किसमें क्या था, कंटेंट था, तो हाई विटामिन ए कंटेंट यहां आपके क्या रहेगा, प्रेजेंट। आंसर आपके जाएगा कौन सा, फोर्थ। नेक्स्ट अपन बढ़े तो आपके क्या है, an enzyme acts by. Enzyme कैसे एक्ट करता है, ये आपके क्या, क्या करता है बेटा, एक्टिवेशन एनर्जी जो है उसको आपके क्या कर देगा, डिक्रीज। एनसीईआरटी में आपके कर्व दे रखा है कि जब एंजाइम नहीं था तो एक्टिवेशन एनर्जी आपके क्या थी, ज्यादा थी। जैसे ही एंजाइम आया इसने आपके एक्टिवेशन एनर्जी को आपके क्या कर दिया, रिड्यूस कर दिया। तो क्या आ जाएगा, reducing the energy of activation, सक्रियण ऊर्जा में आपके क्या करता है बेटा, ये कमी करता है। ठीक है, तो आपके आंसर जो है इसका चला जाएगा कौन सा, फर्स्ट। इसका आंसर आपके जाएगा कौन सा, फर्स्ट। नेक्स्ट अपन बढ़े क्वेश्चन पे, तो आपके क्या है, एच एन आर एन ए अतिरिक्त प्रक्रम से गुजरता है जो आच्छादन तथा पुच्छन कहलाते हैं। आच्छादन में एक असामान्य न्यूक्लियोटाइड फाइव डैश प्राइम पर जोड़ा जाता है, यह है। H N R N A undergoes additional processing called capping and tailing. In capping an unusual nucleotides is added to five prime five dash prime and the H N R N A that's H. Bye bye आपकी क्या है, फाइव डैश प्राइम पे आप क्या ऐड करते हो बताओ, मिथाइल ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट। क्या ऐड करते हो, मिथाइल ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट। तो आपको शायद पहले ही ऑप्शन में दे रखा है मिथाइल ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट। आंसर आपके हो जाएगा क्या, फर्स्ट। भाई पॉलीएडेनिलिन की तो आपके क्या होती है, टेल होती है, और मिथाइल ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट आप कहां फाइव डैश प्राइम पे कहां लगाते हो, कैपिंग में। तो यहां आंसर जाएगा आपके फर्स्ट। नेक्स्ट है द जेनेटिक कोड डिटरमाइंस. भाई जेनेटिक कोड जो है वो आपके किसका, तीन तीन बेसेज का आपके क्या होता है, सीक्वेंस होता है। तीन तीन बेसेज का आपके क्या है, सीक्वेंस है। किस पे, एमआरएनए पे। जो आपके क्या है, प्रोटीन जो होगी उस प्रोटीन में आपके किसका, अमीनो एसिड का सीक्वेंस जो है वो आपके क्या करेगा, डिटरमाइन करेगा। इनके अकॉर्डिंग आपके अमीनो एसिड का क्या होगा, सीक्वेंस होगा किसमें, प्रोटीन में। तो the sequence of amino acid in protein, proteins में अमीनो अम्लों के अनुक्रमण का ही आपके क्या करता है, अनुक्रम का आपके क्या करता है बेटा, निर्धारण करता है। तो आंसर यहां आपके जाएगा बेटा कौन सा, सेकंड। नेक्स्ट अगर अपन बात करें the technique in which a foreign DNA is precipitated on the surface of the tungsten or gold particles and shot into the target, which is known as, भाई आपके किसकी बात कर रहे हैं, जीन गन मेथड की। किसकी बात कर रहा है ये, जीन गन मेथड की।
ये आपकी किसकी बात कर रहे हैं? जीन गन मेथड की। यहाँ आपके डीएनए जो होता है उस डीएनए को अपन लपेट लें किसमें? गोल्ड या टंगस्टन में। किसमें लपेटते हैं? गोल्ड या टंगस्टन में। और ये जो आपकी गोली शेप जो आपकी बनती है इसको अपन क्या कहते हैं? बायोलिस्टिक्स। क्या बोलते हैं बेटा? बायोलिस्टिक्स। तो आंसर जो है वो आपके कौन सा हो जाएगा? फोर। ठीक है, माइक्रो इंजेक्शन में तो आप डायरेक्ट डीएनए को इंजेक्ट करवाते हो, इलेक्ट्रोपोरेशन में आप क्या है, हल्के इलेक्ट्रिक फील्ड में रख के सेल में आप पोर आप क्या करवा लेते हो, इंड्यूस करवा लेते हो, जिसके थ्रू अपन डीएनए को एंटर करवाते हैं। और केमिकल मीडिएटेड मेथड ये है नहीं, तो इसको अपन क्या कह देते हैं? बायोलिस्टिक्स। नेक्स्ट अपन बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which of the following enzyme is used during the isolation of DNA from protoplast of plant cell? अब देखो इसमें कईयों ने गलती कर दी होगी बेटा, प्रोटोप्लास्ट जो है वो आपसे पूछा है, तो प्रोटोप्लास्ट है तो it means आपकी सेल वॉल तो पहले से ही रिलीज हो गई बेटा, सेल वॉल तो है ही नहीं, सेल वॉल तो इसमें है ही नहीं, सेल वॉल लेस जो सेल होती है उसको क्या बोलते हैं? प्रोटोप्लास्ट। अब आपको क्या निकालना है, एक तो सेलुलोज नहीं होना चाहिए, तो ये ऑप्शन अपने आप गया, ये ऑप्शन अपने आप गया। अब निकालना क्या है? डीएनए, डीएनए निकालना है, तो डीएनए तो बेटा डीएनए का क्या कर देगा, डाइजेशन कर देगा। कैसे आइसोलेट करोगे आप डीएनए को, तो जिसमें डीएनए दे रखा है वो भी नहीं हो सकता, तो आपको इसमें यूज करना पड़ेगा किसका, प्रोटीएज का और आपके किसका, आरएनएज का। आंसर जाएगा थर्ड। बात समझ में आई ना क्या कर रहा हूं मैं भाई? आपके क्या है, प्रोटोप्लास्ट है, देखो ये दे रखा प्रोटोप्लास्ट, तो यहाँ सेल वॉल तो पहले से ही नहीं है, तो सेलुलेज का आपके कोई काम ही नहीं है, हटा दिया अपन ने। डीएनए आपको आइसोलेट करना है तो डीएनए आपने ले लिया तो डीएनए डाइजेस्ट हो जाएगा आपका, तो ये ऑप्शन भी नहीं हो सकता। तो इसमें प्रोटीन के डाइजेशन के लिए प्रोटीएज होगा, आरएनए के डाइजेशन के लिए क्या हो जाएगा, आरएनएज। तो आंसर आपका परफेक्टली चला जाएगा बेटा कौन सा, थर्ड। ये था आपके ए पार्ट। अब अपन चलते हैं क्या बी पार्ट की ओर। देखो what is the principle of ELISA test. ELISA test का बेटा प्रिंसिपल क्या है? एलाइसा टेस्ट में अपन प्रिंसिपल लेते हैं किसको, एंटीजन एंटीबॉडी टेस्ट को। ठीक है, यहां आपके टेस्ट जो होता है वो आपके किसका होता है, एंटीजन एंटीबॉडी का। सीधी सी एनसीईआरटी की क्या है, लाइन है। तो ये आपके यहां आपके क्या है, क्या हो जाएगा, एंटीजन एंटीबॉडी टेस्ट, क्या हो जाएगा, दो। नेक्स्ट बढ़ते हैं बेटा अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फिर आपके match the column first with the column second. Column first को कॉलम सेकंड के साथ आपको मिलाना है। लैक्टिक एसिड आपके किससे प्राप्त होता है, लैक्टिक लैक्टोबैसिलस से कौन आ जाएगा, लैक्टिक एसिड, डी हो गया। एस्परजिलस नाइगर से आपके आता है सिट्रिक एसिड, ए हो गया। एसिटोबैक्टर एसिटाई से आपके आता है एसिटिक एस्टर, एसिटिक एसिड, तो आपके क्या हो गया, बी। और क्लोस्ट्रीडियम एसिडोब्यूटाइलिकम ब्यूटाइरिक एसिड यानी कि सी, डी ए बी सी कौन सा हो जाएगा, D A D A B C, तो आपके कौन सा आंसर आ जाएगा, second, D A B C कौन सा आंसर आ जाएगा, सेकंड। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
Virus free planted can be can be obtained by, भाई सीधा सा एनसीईआरटी में दे रखा है कि मेरिस्टेम जो है वहां वायरस आपके ग्रो नहीं करते। तो एक्स प्लांट की फॉर्म में अगर आप यूज ले लेते हो, एक्स प्लांट की फॉर्म में आप यूज ले लें किसको, एक्स प्लांट जो है उसमें आप यूज ले लोगे किसको, मेरिस्टेम को। तो यहां आपके जो प्लांट आएंगे वो आपके क्या होंगे, वायरस फ्री। क्यों? क्योंकि मेरिस्टेम में आपके वायरस ग्रो नहीं करता। सीधा सा आपको आंसर दे रखा है, तो आंसर जाएगा इसका आपके दो। किसको, विभज्योतक को आपको क्या लेना पड़ेगा, यूज में लेना पड़ेगा। तो आंसर क्या हो जाएगा बेटा आपके दो। नेक्स्ट है सेलेक्ट रॉन्ग स्टेटमेंट। बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपके। Natural solute can move according to concentration gradient. Natural solute जो है वो कंसंट्रेशन के कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अकॉर्डिंग आपके क्या कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं। बिल्कुल सही है। उदासीन विलेय सांद्रता प्रवणता के अनुरूप आपकी गति कर सकते हैं। दूसरा है water can also move according to the concentration gradient. Water भी आपके कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अकॉर्डिंग जा सकता है, बस आपको इसमें रिक्वायरमेंट रहती है क्या कि एक्वापोरिन्स की। नॉन पोलर मॉलिक्यूल जिन पे कोई भी आपके क्या है पोल नहीं है, कोई भी आयन नहीं है, can not pass through non polar lipid bilayer. भाई नॉन पोलर तो नॉन पोलर से जाएगा ही ना, आ रही है बात समझ में। नॉन पोलर कोई भी मॉलिक्यूल है तो इजीली पास आउट हो जाता है कहां से, लिपिड बाई लेयर से। तो ये यहां झूठ बोल रहा है। Na plus K plus move, move across membrane through active transport. Na plus K plus जो है वो आपके मूव करते हैं किसके थ्रू, एक्टिव ट्रांसपोर्ट के थ्रू। बिल्कुल सही है। यहाँ ये आपके क्या है, सोडियम पोटेशियम पंप है, जहां Na plus और K plus के बैलेंस के लिए अपन को एटीपी क्या रहती है बेटा, रिक्वायर्ड रहती है। तो ये बिल्कुल आपके क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। नेक्स्ट अपन चलें, select the wrong statement from following. Mitochondria and chloroplast both contain DNA and ribosome. भाई आपके माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट दोनों के पास डीएनए और राइबोसोम है, इसीलिए दोनों को अपन क्या कहते हैं, सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनेली। सही है। Both mitochondria and chloroplast contain outer and inner membrane, दोनों में दो दो मेम्ब्रेन है, बिल्कुल सही है। Chloroplast are generally much smaller than mitochondria. ना, साइज का आपके जो सीक्वेंस होता है वो होता है न्यूक्लियस, फिर आपके हो जाएगा क्लोरोप्लास्ट, और क्लोरोप्लास्ट के बाद बेटा आपके आता है कौन, माइटोकॉन्ड्रिया। ठीक है, तो ये आपके क्या है, रॉन्ग है। Chloroplast and mitochondria are semi autonomous organelle, बिल्कुल सही है। यहां इनके पास डबल स्टैंडर्ड सर्कुलर डीएनए है, प्लस सेवेंटी एस आपके क्या है, राइबोसोम है। तो ये अपनी रिक्वायरमेंट के कुछ प्रोटीन्स का तो सिंथेसिस कर लेते हैं, लेकिन मैक्सिमम प्रोटीन्स के लिए डिपेंड रहते हैं किस पे, न्यूक्लियस पे। तो इसीलिए इनको अपन क्या कह देते हैं, सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनेली। तो आंसर आपके जाएगा कौन सा बेटा, थर्ड।
नेक्स्ट है number of ornamental plants among these. इसमें से आपको क्या है, सजावटी पादप छांटने। ल्यूपिन है भाई, सजावटी पादपों में आपके कौन आ जाएगा, ल्यूपिन आ जाएगा, पिटूनिया आ जाएगा। भाई ल्यूपिन है, पिटूनिया है, ट्यूलिप है और ग्लोरियसा है, ठीक है। ये एस्पेरेगस सब्जी है, बेलाडोना जो है वो नहीं आएगा, सेसबानिया जो है फोडर है, चारा है, और आपके कौन आ जाएंगे, ल्यूपिन, पिटूनिया, ट्यूलिप और ग्लोरियोसा। एक, इसके अलावा आपके क्या है, दो, इसके अलावा ट्यूलिप और आपके क्या हो जाएगा, ग्लोरियोसा। तो आपके आंसर आपके हो जाएगा कौन सा, कितने हैं, चार, चार हैं तो आंसर आपके आ जाएगा कौन सा, दो। भाई चार आपके किस ऑप्शन में दे रखे हैं, दो में, तो आपके आंसर जो होगा वो आपके कौन सा हो जाएगा, दो। नेक्स्ट है आपके रिकॉग्नाइज एबीसीडी। एक कर्व जो है वो आपके किसका है बेटा, वर्टिब्रेट्स का। किसका है, वर्टिब्रेट्स का। तो वर्टिब्रेट्स में सबसे मैक्सिमम जो होती है वो आपके कौन होती है, फिश। तो आपके पहले आपके आ जाएगा कौन, फिश। फिर आपके बी में कौन है, मैमल्स। सी जो है उसमें आपके कौन होगा, रेप्टाइल्स। और डी जो है उसमें आपके कौन है, एम्फीबियंस। तो ये दे रखा है फिशेज, मैमल्स, रेप्टाइल्स और एम्फीबियंस। आंसर आपके चला जाएगा कौन सा बेटा, थर्ड। सारे क्वेश्चन बेटा एनसीईआरटी बेस्ड हैं, एकदम बहुत अच्छे क्वेश्चन है और एनसीईआरटी बेस्ड है सारे, है ना। सारे क्वेश्चन जो हैं वो आपके क्या हैं, एनसीईआरटी बेस्ड हैं। देखो आप, how many of the following plants have double fertilization. Double fertilization जो है वो कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है आपके किसका, एंजियोस्पर्म का। It means यहां से आपको जो सेलेक्ट करने हैं वो आपके क्या हैं, एंजियोस्पर्म देखने हैं। और सारे एग्जाम्पल मैंने वो ही लिए हैं जो एनसीईआरटी में है। पाइनस जिम्नोस्पर्म में नहीं होगा, फाइकस होगा, फ्यूकस एल्गी है, कारा एल्गी है, मार्केंशिया ब्रायोफाइटा है, मैंगो हो जाएगा, कोकोनट हो जाएगा, मेज हो जाएगा। तो किस किस में मिलेगा, फाइकस, मैंगो, कोकोनट और मेज। पाइनस बेटा फिर बता रहा हूं जिम्नोस्पर्म है, फ्यूकस और कारा दोनों आपके क्या हैं, एल्गी हैं, मार्केंशिया ब्रायोफाइटा है। तो डबल फर्टिलाइजेशन केवल किस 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 में होता है, एंजियोस्पर्म में। और एंजियोस्पर्म कौन है, फाइकस बरगद, मैंगो आम, कोकोनट नारियल और मेज जो है वो आपके कौन है, मक्का। तो यहाँ आपके कितने आ जाएंगे, फोर है, तो फोर आपके किस ऑप्शन में दे रखा है, फर्स्ट ऑप्शन में। आंसर आपके हो जाएगा कौन सा, एक। In E coli Rho factor is required for, बेटा रोहो फैक्टर आपके क्या करता है, टर्मिनेशन करता है, और कहां, वन साइड पे। तो रोहो फैक्टर जो है, रोहो फैक्टर जो होगा वो आपके क्या करेगा, टर्मिनेशन। क्या कर देगा बेटा, टर्मिनेशन। टर्मिनेशन करेगा किस पे, वन साइड पे। किस पे करेगा, वन साइड पे। तो टर्मिनेशन ऑफ आरएनए आपके क्या है, termination of RNA transcription on one site, ठीक है। तो कौन सा हो जाएगा, third.
फिर आप कहोगे क्या, during lac operon regulate regulation inducer bind with, inducer किसके साथ, रिप्रेसर के साथ बाइंड अप होता है। भाई ए जो है उसमें आपके क्या आ जाएगा, रिप्रेसर, रिप्रेसर के साथ बाइंड अप होगा ये। इसके अलावा आपके क्या है, this allow to, किसको अलाउ कर देता है, RNA polymerase, access to promoter and transcription proceed. तो यहां आपके कौन आ जाएगा, आरएनए पॉलीमरेज। तो ये रिप्रेसर रहा, ये आरएनए पॉलीमरेज रहा। आंसर आपके चला जाएगा बेटा कौन सा, थर्ड। ठीक है, नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो read the following statements and choose correct option. इनको अपन को देखना है और सही ऑप्शन को क्या करना है, choose. Mitochondria and plastids are semi autonomous cell organelle, अभी बताया था मैंने आपको, बिल्कुल दोनों आपके क्या हैं, सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनेली हैं, अर्ध स्वायत्तशासी अंगक हैं। क्यों है अर्ध स्वायत्तशासी अंगक? दोनों के पास खुद का DNA, double standard circular DNA है और आपके सेवेंटी एस राइबोसोम है, तो ये अपनी रिक्वायरमेंट के कुछ प्रोटीन्स को सिंथेसाइज कर पाते हैं, कुछ के लिए आपके निर्भर रहते हैं किस पे, न्यूक्लियस पे। तो आप क्या कह दोगे यहां, माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट अपनी रिक्वायरमेंट के कुछ प्रोटीन्स को सिंथेसाइज कर लेते हैं, कुछ के लिए न्यूक्लियस पे आपके क्या है, निर्भर हैं, तो इनको अपन क्या कह देते हैं, सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनेली। तो mitochondria and plastids are semi autonomous cell organelle, बिल्कुल सही है। Mitochondria and plastids lack their own replication, transcription and translation machinery, ये यहां आपके क्या होती है, प्रेजेंट होती है, ना कि आपके एब्सेंट। तो आपके लैक की जगह आपके क्या आएगा यहाँ, प्रेजेंट, जब जाके आपके क्या होगा, सही। तो यहाँ ए सही है और बी आपके क्या है, रॉन्ग है। Statement A is correct, B is incorrect. तो आपके आंसर आ जाएगा आपके कौन सा बेटा, थर्ड। सीधे सीधे आपके NEET लेवल के और आपके एनसीईआरटी बेस्ड सारे के सारे बेटा आपके क्या हैं, क्वेश्चन है। और I think आपका पेपर बहुत अच्छा हुआ है। Vegetative propagation in Bryophyllum takes place by, first chapter में दे रखा है, किससे होता है, फोलियर बड से, पर्णिल कलिकाओं से इसमें आपके क्या होता है, कायिक प्रवर्धन। तो आंसर जो है वो आपके आ जाएगा कौन सा, चार। नेक्स्ट बेटा 198 क्वेश्चन है, the given diagram shows the ovary of a following plant. After fertilization many structures undergo changes to produce fruit और seed. Which part of the diagram labelled from fruit wall, इसको आपके कौन बनाती है, ओवेरी वॉल। कौन बनाती है फ्रूट वॉल को, ओवेरी वॉल। और ओवेरी वॉल ये दे रखी है, तो पहला नंबर आपके हो जाएगा तीन। फिर आपके एम्ब्रियो, एम्ब्रियो को आपके कौन बनाता है, बोलो, एम्ब्रियो को आपके बनाएगी कौन, एग सेल। और एग सेल आपके कहां दे रखी है बोलो, ये रही पांच नंबर, पांच नंबर जो दे रखी है वो आपके क्या है, एग सेल। तो फिर आपके क्या जाएगा, पांच। फिर है एंडोस्पर्म, एंडोस्पर्म कौन बनाएगी, पोलर न्यूक्लियाई। एंडोस्पर्म को कौन बनाती है, पोलर न्यूक्लियाई।
तो यहां आपके आ जाएगा कौन सा पोलर न्यूक्लियाई है, छह नंबर पे, ठीक है। सीड कोट, सीड कोट बेटा आपके कौन बनाते हैं, इंटेगुमेंट्स, किसके, ओव्यूल के इंटेगुमेंट्स। तो यहां आपके आ जाएगा क्या, ओव्यूल इंटेगुमेंट। और ओव्यूल का इंटेगुमेंट आपके कहां दे रखा है बोलो, ओव्यूल के इंटेगुमेंट ये रे चार पे, ठीक है। तो मिलाते जाएं आप, सबसे पहले आपके होगा क्या थ्री, फिर आपके आ जाएगा फाइव, फिर आपके आ जाएगा क्या सिक्स, और फिर आपके क्या आ जाएगा फोर। भाई सीधी सी बात है, फ्रूट वॉल को ओवेरी वॉल बनाएगी जो थ्री पे है तो थ्री आ गया। फिर है आपके एम्ब्रियो, एम्ब्रियो को एग सेल बनाएगी जो पांच पे है, पांच आ गया। फिर आपके क्या दे रखा है आपको, एंडोस्पर्म पोलर न्यूक्लियाई बनाएगा जो छह पे आ जाएगा। इसके अलावा सीड कोट को आपके कौन बनाएगी, ओव्यूल के इंटेगुमेंट्स जो किस नंबर पे हैं, चार नंबर पे। तो यहां आंसर आपके हो जाएगा कौन सा, फर्स्ट। तो आंसर यहां बेटा आपके जाएगा कौन सा, फर्स्ट। फिर है which of the most abundant protein in animal world. Animal world में आपके क्या है, होल वर्ल्ड जो है, होल वर्ल्ड जो होता है उसमें तो संपूर्ण विश्व जो है उसमें तो आपके संपूर्ण जैवमंडल में तो आपके कौन है, रूबिस्को। कौन है, रूबिस्को, ठीक है। लेकिन ये पूछ रहा है किसमें, एनिमल में। तो एनिमल में आपकी कौन होती है बेटा, कोलेजन। एनिमल में आपकी कौन होती है, कोलेजन। एनिमल में आपकी कौन हो जाती है, कोलेजन। तो कौन सी आ जाएगी, फर्स्ट। तो यहां आंसर आपके हो जाएगा कौन सा बेटा, फर्स्ट, ठीक है। यहां आंसर आपके आ जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन देखो बेटा, formation of the clot in blood vessels cause myocardial infarction, thus the supply of blood to the heart block leading to heart attack. An enzyme obtained from the genetical modification of bacteria. This enzyme is, देखो आपके एंजाइम होता है कौन सा, स्ट्रेप्टोकाइनेज। कौन सा, स्ट्रेप्टोकाइनेज। ये ब्लड वेसल्स में क्लोट्स जो हैं उनको आपके क्या करता है, डिसॉल्व करता है। और क्लोट्स को ही अगर आपके क्या करता है, डिसॉल्व करता है, तो ये मायोकार्डियल इन्फेक्शंस में आपके क्या है, जो भी आपके क्या है, एसेंशियल है। तो ये आपके स्ट्रेप्टोकाइनेज बैक्टीरिया जो है, स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया जो है, उससे एंजाइम आता है आपके कौन, स्ट्रेप्टोकाइनेज, जो मायोकार्डियल इन्फेक्शन में आपके क्या आता है, यूज आता है। आंसर आपके हो जाएगा बेटा क्या, दो। ठीक है बेटा। तो ये आपके क्या है, बहुत अच्छा आपके क्या था, पेपर था, एनसीईआरटी बेस्ड एकदम आपके क्या था, पेपर था। हाँ तो बेटा अपनी प्रिपरेशन बहुत अच्छी है, बहुत Best है और बहुत ही अच्छे से साल भर अपन ने मेहनत की है। तो आपको क्या है, बॉस के विश्वास पे खतर खरा उतरना है। CLC को अपन को एक इंडिया के पटल पे अपन को क्या दिलानी है, पहचान दिलानी है। और इसके लिए मेरे को क्या है, वही कविता हरिवंश राय बच्चन की याद आती है कि मुट्ठी में कुछ सपने लेकर भरकर जेबों में आशाएं, मुट्ठी में कुछ सपने लेकर भरकर जेबों में आशाएं, दिल में है अरमान यही कुछ कर जाएं कुछ कर जाएं। सूरज सा तेज नहीं मुझ में दीपक सा जलता देखोगे, सूरज सा तेज नहीं मुझ में दीपक सा जलता देखोगे। तुम अपनी हद रोशन करने से, तुम अपनी हद रोशन करने से कब तक मुझको रोकोगे, कब तक मुझको रोकोगे।
मैं उस माटी का वृक्ष नहीं जिसको नदियों ने सींचा है, मैं उस माटी का वृक्ष नहीं जिसको नदियों ने सींचा है, बंजर माटी पर रहकर मैंने मृत्यु से जीवन खींचा है, बंजर माटी पर रहकर मैंने मृत्यु से जीवन खींचा है। मैं पत्थर पर लिखी इबादत हूं, मैं पत्थर पर लिखी इबारत हूं, तुम कब तक शीशे से तोड़ोगे, तुम कब तक शीशे से तोड़ोगे, मिटने वाला मैं नाम नहीं, तुम कब तक मुझको रोकोगे, तुम कब तक मुझको रोकोगे। इस जग में जितने जुल्म नहीं उतने सहने की आदत है, इस जग में जितने जुल्म नहीं उतने सहने की आदत है, तानों के भी शोर में रहकर सच कहने की आदत है, तानों के भी शोर में रहकर सच कहने की आदत है। मैं सागर से भी गहरा हूं, मैं सागर से भी गहरा हूं, तुम कितने कंकड़ फेंकोगे, मैं सागर से भी गहरा हूं, तुम कितने कंकड़ फेंकोगे, चुन चुन कर आगे बढ़ूंगा मैं, तुम कब तक मुझको रोकोगे, तुम कब तक मुझको रोकोगे। और लास्ट पैरा इसका जो केवल और रिपीटर्स को, अच्छे सीएलसीएंस को आपके जाता है, जो अपन फर्स्ट एआईआर अपन को फर्स्ट लानी है और अच्छा रिजल्ट बेटा प्रोड्यूस करना ही है, तो लास्ट में आपके क्या है, झुक झुक कर सीधा खड़ा हुआ अब झुकने का शौक नहीं, झुक झुक कर सीधा खड़ा हुआ अब झुकने का शौक, शौक नहीं। तो लास्ट लाइन बेटा रिपीटर्स के लिए, अपने सीएलसीएंस के लिए जो परेशान थे थोड़ा सा, और इस बार अपन बहुत अच्छा रिजल्ट प्रोड्यूस करने वाले हैं, इंडिया के पटल पे अपना नाम दर्ज करवाने वाले हैं, तो उनके लिए झुक झुक कर सीधा खड़ा हुआ अब झुकने का शौक नहीं, झुक झुक कर सीधा खड़ा हुआ अब झुकने का शौक नहीं, अपने ही हाथों रचा स्वयं तुमसे मिटने का खौफ नहीं, अपने ही हाथों रचा स्वयं तुमसे मिटने का खौफ नहीं, तुम हालातों की भट्टी में जब जब मुझको झोंकोगे, तुम हालातों की भट्टी में जब जब मुझको झोंकोगे, तब तब कर सोना बनूंगा मैं, तुम कब तक मुझको रोकोगे, तुम कब तक मुझको रोकोगे। इस बार ए I R one बेटा अपन को ही लानी है, ठीक है, जीत के आना है सीएलसीएंस। Best of luck, thank you, जय जय CLC, जय जय CLC.